हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope so अच्छे होंगे। अगर आप भी अपने फ़ोन से दोस्तों इस तरह का पोस्टर बनाना चाहते हैं राजनाथ सिंह जी के जन्मदिन का, तो बहुत ही आराम से बना सकते हैं, जो कि दस जुलाई को है। तो दोस्तों इस पोस्टर को बनाने के लिए दोस्तों आपको इस वीडियो को शुरू से अंत तक बहुत ही अच्छे से देखना है, ताकि आप ऐसे पोस्टर खुद से बना सको। दोस्तों इसका पी एल पी फाइल मैं आपको दे दूंगा। पी एल पी फाइल में पासवर्ड लगा होगा, जो कि आपको वीडियो में कहीं एक जगह देखने को मिलेगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक बहुत ही अच्छे से देखिएगा, ताकि आपको पी एल पी फाइल का पासवर्ड मिल जाए और जिप फाइल को आप अनजिप कर सको। दोस्तों ऐसे पोस्टर बनाने के लिए आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका नाम है Pixel Lab. Pixel Lab app का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। प्ले स्टोर पर भी आपको बहुत ही ईजिली मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, समय न गवाते हुए करेंगे वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन के द्वारा आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों करते हैं यहाँ से वीडियो को कंटिन्यू। दोस्तों अपने फ़ोन में पिक्सल लैब ऐप डाउनलोड करने के बाद जैसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस न्यू में आपको देखने को मिलेगा। बीच में दिखेगा इस तरह का न्यू टेक्स्ट। सबसे पहले यहाँ से आपको न्यू टेक्स्ट को डिलीट करना है। दोस्तों न्यू टेक्स्ट को डिलीट करने के लिए लेफ्ट साइड में ऊपर एक डिलीट का बॉक्स बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे तो ये न्यू टेक्स्ट यहाँ से डिलीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों मैं जो आपको पी एल पी फाइल दूंगा उसको ओपन करना है। दोस्तों अगर आपको पी एल पी फाइल download करने नहीं आता, ओपन करने नहीं आता और पिक्सल लैब ऐप में ऐड करने नहीं आता, तो इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा, उस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा। चलिए यहाँ से मैं अपना पी एल पी फाइल open कर लेता हूँ। पी एल पी फाइल open करने के लिए राइट साइड में सबसे ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से तीसरे number open P L P file पे जाएंगे। जैसे ओपन पी एल पी file पे जाएंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। अगर आप अपने पिक्सल लैब ऐप में कोई पी एल पी फाइल add करोगे तब वहां से आपको ऐसा देखने को मिलेगा। तो यहाँ से मैंने ऐड कर रखा है। तो दोस्तों जो पोस्टर आपको डिजाइन करना है उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे, एक बार ओके करके कुछ इस तरह से एक बार हम बैक आ जाएंगे तो आप देख सकते हैं हमारा पी एल पी फाइल open हो चुका है। दोस्तों अगर इसमें कुछ भी एडिट करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से तो बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। जैसे कि फ़ोटो चेंज कर सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं, साथ में सोशल मीडिया का यूज़र नेम दे सकते हैं, जो कि बहुत ही ईजी है। तो चलिए दोस्तों यहाँ से मैं आपको अपना फ़ोटो चेंज करके दिखाता हूँ। दोस्तों अपना फ़ोटो चेंज करने के लिए कुछ इस तरह से पहले हम सेलेक्ट कर लेंगे और लेफ्ट साइड में ऊपर एक डिलीट का बॉक्स बना हुआ है, इस पर क्लिक करके यहाँ से ओके कर देंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। उसके बाद जो न्यू फोटो पी एन जी आप अपना इस पर लगाना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करने के लिए लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से अपना फोटो पी एन जी जो आप लगाना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लेंगे। कुछ इस तरह से दोस्तों हमने अपना फोटो पी एन जी सिलेक्ट कर लिया है। इसको थोड़ा सा मैं क्रॉप कर लूँगा कुछ इस तरह से और नीचे से राइट कर दूंगा। जैसे राइट करोगे आप भी अपने फोटो पी एन जी पे तो कुछ इस तरह से आपका फोटो पी एन जी भी स्क्रीन पे आ जाएगा। यहाँ से दोस्तों इसको मोटे वाले बिंदु पे टैप करके हम कुछ इस तरह से छोटा कर लेंगे फोटो पी एन जी को, और फोटो पी एन जी पे टैप करके आप कुछ इस तरह से नीचे लाएंगे, जहां आपको अपना फोटो पी एन जी कुछ इस तरह से लगाना है ताकि अच्छे से लग जाए और देखने में भी दोस्तों अच्छा लगे, कुछ इस तरह से जैसे मैं लगा रहा हूँ आप देख सकते हैं। अपने हिसाब से दोस्तों आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे कुछ इस तरह से। एडजस्ट करने के बाद फोटो पीएनजी दोस्तों नाम चेंज करने के लिए नाम वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ से डबल टैप कर देंगे और इनको बैक कर देंगे सबको। जो भी दोस्तों इनका नाम है दिनेश लाल यादव, बहुत ही अच्छे से दोस्तों यहाँ लिख देंगे कुछ इस तरह से और राइट साइड में सबसे ऊपर ओके कर देंगे। जैसे ओके करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको इनका नाम देखने को कुछ इस तरह से मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर आप अपने सोशल मीडिया का कुछ भी यूज़र नेम देना चाहते हैं, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर, यूट्यूब, तो बहुत ही ईजिली दे सकते हैं। जैसे कि मैंने लिख रखा है Technical Anil, ये आप देना चाहते हो तो इसके लिए सेम इसी तरह से डबल टैप करेंगे यूज़र नेम पे और सबको बैक कर देंगे। जो भी आपका दोस्तों सोशल मीडिया का यूज़र नेम होगा कुछ इस तरह से टाइप कर लेंगे और राइट साइड में सबसे ऊपर ओके कर देंगे। तो यहाँ आपको अपने सोशल मीडिया का यूज़र नेम देखने को मिल जाएगा इसी तरह से। इसके अलावा अगर जो भी चेंजेस करना चाहते हैं आप इस पोस्टर में, वो चेंजेस करने के बाद दोस्तों इस पोस्टर को आपको अपने गैलरी में सेव करना है। दोस्तों गैलरी में सेव करने के लिए सबसे ऊपर एक सेव का आइकन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। सबसे नीचे आएंगे, सेव एज इमेज करेंगे। जैसे सेव एज इमेज करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस वहाँ आपको देखने को मिलेगा। बीच में दिखेगा दोस्तों आपको कस्टम, कस्टम पे क्लिक करके सबसे नीचे जाएंगे, अल्ट्रा सेलेक्ट कर लेंगे और अल्ट्रा सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों सबसे नीचे देखिए सेव टू गैलरी। जैसे सेव टू गैलरी करेंगे ये पोस्टर बन के आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।